आयेफ्टेम विश्विद्दाले को एलिट्स टेक्नो मीडिया के ओर से आयोज बीसमें विश्व शिक्षा शिकर सम्मेलन में भारत में उभरते हुए विश्विद्दाले के पुरुस्कार से नवाजा गया मुझे आपको ये बताते हुए हर्स की अन्भूती हो रही है कि आयेफ्टीम विश्विद्दाले को एमर्जिंग इन्वर्सिटी इन इंडिया का सम्मान मिला है एलिट्स टेक्नो मीडिया द्वारा आयोजित वर्ल्ड सम्मिट में हायर एजूकेशन को ले करके पैनल डिसकसन किये गए इस वर्ल्ड सम्मिट में इन्डिया के गौर्ण्मेंट और प्राइवेट इन्वर्सिटी के लगभग असी वाइस चांथलर्स ने परतिभाग किया हायर एजूकेशन में टेक्नोलोजी के यूज यूम अन्य कई बिसमों पर विचार विमर्स किया गया इस अवार्ड के लिए देश के बहुत सारे विचुविद्यालों ने आयोधन किया था परंत निडायक मंडल ने विभिन बिंदों को ध्यान में रखते हुए हमारे आईफ्टीम विचुविद्याले को Emerging University in India के लिए चुना गया जैसा कि आप सभी जानते हैं 2011 में आईफ्टीम विचुविद्याले को उत्तर परदेश सरकार योम UGC द्वारा माननेता मिली और बहुत कम समय में हमारे विचुविद्याले ने उचाईयों को छूते हुए आगे बढ़ने का प्रयास किया और उसमें सफलता भी मिली उत्तर परदेश में बहुत कम प्राइबेट विचुविद्याले ऐसे हैं जो नैक से ग्रेडिंग प्राप्त किये हुए हैं उनमें IFTM विचुविद्याले एक है विचुविद्याले के सभी फेकल्टी मेंबर्स यों में स्टाफ को करी मेहनत के कारण आज हमें इस एमर्जिंग इनवर्सिटी इन इंडिया का आवाड मिला है मैं अपने सभी टीचिंग और नान टीचिंग स्टाफ को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा कि ये जो पुरस्कार है ये उनके अथक प्रयास का ही प्रतिफल है बिना सामुहिक प्रयास के कोई भी अवाड कोई भी सफलता नहीं मिल सकती इन सब में सभी का बराबर योगदान है केवल आज वाइस चांसलर होने के नाते सारा स्रे संपूर्ण सेरे मेरा ही नहीं है बलकि सभी फैकल्टी मेंबर्स यो नान टीचिंग स्टाफ इसके लिए उत्तरदाई है